भगवान महावीर ने कर्मों के रहस्यों का उद्घाटन करते हुए बताया है कि जो कर्म बंध चुके हैं उनकी स्थिति को घटाया और बढ़ाया जा सकता है। कम स्थिति वाले कर्म का समय बढ़ाया जा सकता है तो अधिक स्थिति वाले कर्म के समय को घटाया भी जा सकता है। जैन दर्शन की भाषा में कर्मों की स्थिति बढ़ जाने को उद्वर्तन या उत्कर्षण कहते हैं और घट जाने को अपवर्तन या अपकर्षण कहते हैं। इसलिए जिन लोगों ने अज्ञान अवस्था में बहुत अधिक बुरे कर्मों का संचय कर लिया है, वे कर्म के इस सिद्धांत को ध्यान से सुनेंगे तो उन्हें राहत मिलेगी। तो शुरू करते हैं। जो कर्म आत्मा के साथ जितने काल तक उदित रहने की या फल प्रदान करने की शक्ति को लेकर बंध को प्राप्त होता है, वो उस कर्म की स्थिति कहलाती है। और जो कर्म तीव्र या मंद जैसा भी फल प्रदान करने की शक्ति को लेकर बंध को प्राप्त हुआ है, वो उसका अनुभाग कहलाता है। बद्ध कर्म की स्थिति और अनुभाग का निश्चय कर्म बंध के समय होने वाले कषाय या राग द्वेष की तीव्रता मंदता के अनुसार होता है। पर जैन कर्म विज्ञान के अनुसार ये नियम एकांत रूप से नहीं है। सम्यक पुरुषार्थी आत्मा नए कर्मों का बंध करते समय पूर्वबद्ध कर्मों की स्थिति अर्थात काल मर्यादा और कषाय रस की तीव्रता में वृद्धि भी कर सकती है और उसे घटा भी सकती है। किसी प्रबल अध्यवसाय विशेष के द्वारा पूर्वबद्ध कर्मों की स्थिति और अनुभाग का बढ़ जाना उद्वर्तना या उत्कर्षण है और पूर्वबद्ध कर्म की स्थिति और अनुभाग को कालांतर में नवीन कर्मबद्ध के समय कम कर देना अपवर्तना या अपकर्षण है। अशुभ कर्म का बंध करने के पश्चात यदि आत्मा शुभ अध्यवसाय सद्गुरु या सधर्म से, सत्संग से या सदग्रंथों के स्वाध्याय से प्रेरित होकर सत्कार्य करती है तो पूर्वबद्ध कर्मों की स्थिति और फल देने की शक्ति घट जाती है। इसे अपवर्तनाकरण कहते हैं। इसलिए अपने दुष्कर्मों की आत्मनिंदा, गर्हा, पश्चाताप आदि से बद्ध कर्म संस्कारों की शक्ति घटाई भी जा सकती है। स्थिति का अपकर्षण हो जाने पर सत्ता में स्थित पूर्वबद्ध कर्म अपने नियत समय से पूर्व ही उदय में आकर झड़ जाते हैं और स्थिति का उत्कर्षण होने पर यानी बढ़ जाने पर वे कर्म अपने नियत काल का उल्लंघन करके बहुत काल पश्चात उदय में आते हैं। अपकर्षण और उत्कर्षण के द्वारा जिन कर्मों की स्थिति में अंतर पड़ता है उन्हीं के उदय काल में भी अंतर पड़ता है। अपवर्तन द्वारा तीव्रतम शक्ति वाले कर्म एक क्षण में मंदतम हो जाते हैं और उत्कर्षण द्वारा मंदतम शक्ति वाले कर्म एक क्षण में तीव्रतम हो जाते हैं। अशुभ कर्म का बंध होने के पश्चात यदि जीव अच्छे यानी शुभ कार्य करता है तो पहले बंधे हुए बुरे कर्म की स्थिति और फल देने का रस कम हो सकता है। यदि कोई व्यक्ति अज्ञान या मोह के वश बुरा आचरण करके अपने जीवन को कलंकित या कलुषित बना देता है, परंतु समझ आने के पश्चात वो सदाचारी या सत्कर्मी बनना चाहता है तो उसके सच्चरित्र और पवित्र भावधारा से उसके अशुभ कर्मों की स्थिति में अवश्य कमी आ जाती है। इसी आधार पर गिरा हुआ मनुष्य ऊंचा उठ सकता है। जिन्होंने नरक में जाने योग्य अशुभतर कर्म दलिक का बंध कर लिया, ऐसी पापात्माएं भी एक दिन पवित्र आत्मा बन जाती है और अपने चरित्र बल और आत्मशक्ति से मोक्ष मार्ग पर आरूढ़ हो जाती है। उनकी तप साधना के प्रभाव से प्रगाढ़ पाप कर्म भी अल्पकाल में उदय में आकर क्षय हो जाते हैं और वे साधक परमात्म पद को प्राप्त करने में भी समर्थ हो जाते हैं। इसके विपरीत उद्वर्तना या उत्कर्षण से पूर्वबद्ध स्थिति और अनुभाग में वृद्धि होती है। जैसे किसी जीव ने अल्प स्थिति के अशुभ कर्म का बंध किया और बाद में अधिक बुरे कार्य किए तो अशुभ परिणामों के आधिक्य के कारण अशुभ कर्मों की स्थिति और रस में वृद्धि हो सकती है। साथ ही अशुभ परिणामों की प्रबलता से शुभ कर्मों की स्थिति और रस कम हो सकते हैं। अपवर्तना और उद्वर्तना के कारण से कर्म कभी जल्दी फल दे देते हैं तो कभी देरी से फल देते हैं। कोई कर्म मंद फलदायी होता है तो कोई तीव्र फलदायी होता है। उद्वर्तन में संकलेश की तीव्रता के निमित्त से आयु कर्म के सिवाय शेष सब कर्मों की प्रकृतियों की स्थिति में वृद्धि होती है और समस्त पाप प्रकृतियों के अनुभाग में भी वृद्धि होती है और शुभ भावों की विशुद्धि से पुण्य प्रकृतियों के अनुभाग और स्थिति में वृद्धि होती है। अपवर्तन में संकलेश की मंदता और शुभ भावों की वृद्धि से पूर्वबद्ध कर्मों की पाप प्रकृतियों के रस में और स्थिति में कमी हो जाती है और कसाय की वृद्धि से पुण्य प्रकृतियों के रस में कमी होती है।
उद्वर्तना और अपवर्तना के दो प्रकार बताए गए हैं, अव्याघात उद्वर्तना अपवर्तना और व्याघात उद्वर्तना अपवर्तना। सामान्य रूप से जीवन में नित्य होने वाले आंशिक उद्वर्तन या अपवर्तन अव्याघात कहलाता है। जैसे कोई आदत में सुधार आ जाना या अमुक व्यसन का त्याग कर देना या सत्संग स्वाध्याय का नित्य क्रम रखना, ये अव्याघात उद्वर्तन अपवर्तन का परिणाम है। व्याघात उद्वर्तन अपवर्तन साधकों या तपस्वियों के जीवन में होने वाला पूर्ण उत्कर्षण या अपकर्षण है। व्याघात अपकर्षण ही मोक्ष मार्ग में कार्यकारी है। इसके द्वारा साधक प्रतिक्षण हजारों लाखों और करोड़ों वर्षों का स्थितिघात और रसघात करता हुआ थोड़े ही समय में कर्म बंध से मुक्त हो जाता है। तो ये थी उद्वर्तन और अपवर्तन से संबंधित संक्षिप्त जानकारी। आज का प्रश्न है कि कर्म की कितनी अवस्थाएं होती है, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।